हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Pankaj Panjwani. तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो आज हम देखने वाले हैं machine learning kya hota hai। तो ये पूरा एक नया सीरीज़ रहेगा जिसमें काफ़ी सारे वीडियोस रहेंगे। तो हम बेसिक से लेके एडवांस तक इसमें करेंगे, प्रैक्टिकली करेंगे, थियोरेटिकल दोनों चीज़ें करेंगे एंड नोट्स भी मैं आपको प्रोवाइड करूँगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि machine learning जो है आज के टाइम पे इसका काफ़ी ज़्यादा डिमांड है। हमारे आसपास आजकल हम चारों तरफ देख रहे हैं कि machine learning आ चुका है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ चुका है। तो machine learning जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ही एक टाइप होता है, उसका एक सबसेट होता है। वो नीचे मैंने आपको इसमें बताया हुआ है, अच्छे से मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो सबसे पहले तो हम समझते हैं machine learning होता क्या है एंड कहाँ कहाँ पे इसको आप देख सकते हो, कुछ एग्जांपल्स हम देखेंगे। तो machine learning is like teaching computers to learn from past experience और डेटा। तो machine learning सिंपल टर्म्स में यहाँ पे बताया हुआ है। machine learning का मतलब होता है कंप्यूटर्स को ट्रेन करना, इस तरीके से टीच टीच करना, ट्रेन करना कि वो अपने पास्ट एक्सपीरियंस से, पास्ट डेटा से सीख पाए और नए डेटा पे काम कर पाए। ठीक है, इसका मैं आपको एक डायग्राम बना के यहाँ पे मैंने दिखाया हुआ है। एक तो क्या होता है हमारा ट्रेडिशनल प्रोग्रामिंग होता है और एक होता है machine learning. ट्रेडिशनल प्रोग्रामिंग जैसे हम कोई प्रोग्राम बनाते हैं जो फिबोनाची सीरीज़ का प्रोग्राम हो गया, एडिशन का प्रोग्राम हो गया, ठीक है, इस तरीके के जो प्रोग्राम्स आप देखते हो वो कुछ स्टेटिक प्रोग्राम्स होते हैं। ठीक है, मतलब उसमें आपने बताया कि आपने रूल्स बता दिए कि यूज़र जो डेटा प्रोवाइड करेगा एंड प्रोग्राम में आपने रूल्स बता दिए तो वो उन्हीं रूल्स के बेसिस पे उन डेटा को प्रोसेस करेगा एंड आउटपुट देगा। जैसे आपने एक एडिशन का प्रोग्राम बता दिया एंड एडिशन का प्रोग्राम है तो यूज़र ने अगर दो नंबर इनपुट किए तो उसका एडिशन होके आपको हमेशा आउटपुट मिलते जाएगा। हालांकि यूज़र नंबर अलग-अलग डाल सकता है बट वो काम हमेशा एडिशन का ही कर रहा है। ठीक है, एंड machine learning में क्या होता है ना कि हम डेटा भी देते हैं, डेटा मतलब इनपुट तो देते ही हैं, साथ ही साथ आउटपुट भी देते हैं। ठीक है, डेटा भी देते हैं, आउटपुट भी देते हैं। इसका रियल लाइफ एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ जिससे आपको हमेशा याद रहेगा, आपके दिमाग में बैठ जाएगा कि machine learning kya hota hai। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको बताता हूँ। जैसे कोई छोटा बच्चा होता है ना, छोटे बच्चे को आ, हम क्या करते हैं, उसको सिखाने लगते हैं। उसको शुरू में कुछ नहीं होता, वो आप समझो कि वो एक मशीन है। ठीक है, तो उसको हमें कैपेबल बनाना है। ठीक है, जितना हम उसको अच्छे से सिखाएंगे तो वो उतना आगे जाके अच्छा परफॉर्म कर पाएगा। ठीक है, जैसे उसको हम सिखाते हैं कि मम्मी को हाय बोलो, मम्मा को हाय बोलो, पापा को हाय बोलो, ठीक है। तो जब वो सीखता जाता है ना तो फिर उसके घर में कोई गेस्ट आता है तो उसको भी वो हाय बोलने लगता है, ठीक है। अगर वो गेस्ट उसको हाय बोलता है तो वो समझ जाता है कि मुझे हाय के बदले में हाय बोलना है, हेलो बोलना है, ठीक है। तो वो इस तरीके से ट्रेन होते जाता है, ठीक है। मतलब जैसे इसका एक और एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, जैसे एक स्टूडेंट है और एक टीचर है, ठीक है। तो आप थ्रू आउट द सीरीज़ इस बात को लेके चलना, स्टूडेंट और टीचर, ठीक है। तो स्टूडेंट अलग अलग क्लास में हो सकता है, वो सिक्स्थ क्लास में है, फिफ्थ क्लास में है। तो सपोज़ उसके पास क्या है, फिफ्थ क्लास में है तो उसकी बुक्स होंगी, तो वो उसका क्या है, डेटा है। अब टीचर क्या करता है, टीचर उसको बताता है कि ये आपका क्वेश्चन है और ये उसका आंसर रहेगा, ठीक है। तो टीचर दोनों चीज़ें देता है उसको, ठीक है। वो क्वेश्चन भी बताता है ये ये क्वेश्चन आएगा पेपर में एंड उसका उसका आप इस तरीके से जवाब देना, ठीक है। तो अब एग्जैक्ट तो नहीं पता ना कि क्या क्वेश्चन आएंगे, वो तो यूनिवर्सिटी से क्वेश्चन आते हैं या फिर जो है जो भी बोर्ड होते हैं, है ना, वो लोग पेपर बनाते हैं। तो हम क्या करते हैं, अपने मॉडल को, मतलब स्टूडेंट को इस तरीके से ट्रेन करते हैं, है ना। स्टूडेंट को आप समझो कि वो क्या एक मॉडल है, ठीक है, एक मशीन है जिसको हमें टीच करना है, ठीक है। किस कौन टीच करेगा, टीचर उसको टीच करेगा। तो टीचर जब उसको टीच करेगा तो वो दोनों चीज़ें बताएगा, वो उसको क्वेश्चन भी देगा कि ये क्वेश्चन आए तो उसका ये आंसर देना, ये क्वेश्चन आए तो ये आंसर देना, एंड तरीके ही बताता है कि इस तरीके का क्वेश्चन आए तो उसको इस तरीके से रिस्पॉन्स करना, ठीक है। जैसे मैथमेटिक्स की बात करें तो वहाँ पे उसको वो अप्रोचेस सिखाता है, ठीक है। बट जो प्रो आ, मतलब फाइनली फिर जब एग्ज़ाम आता है तो हमारा जो स्टूडेंट है वो ट्रेन हो चुका होता है, ठीक है। मतलब वो एक मॉडल तैयार हो गया होता है। अब उसको जब क्वेश्चन मिलते हैं तो टीचर ने सपोज उसको सिखाया था what is computer, तो क्वेश्चन थोड़ा अलग से भी आ सकता है, ठीक है। जैसे लिखा होगा एक्सप्लेन कंप्यूटर, तो उसका आंसर भी वो दे पाएगा, ठीक है। वो अपने पास्ट एक्सपीरियंस से सीख चुका है, what is computer होगा या एक्सप्लेन कंप्यूटर होगा, दोनों में ही आपको आंसर वही देना है, ठीक है। या फिर कुछ नया मैथमेटिक्स का क्वेश्चन आ गया तो उसने जो अप्रोचेस सीखे हुए हैं, टीचर ने उसको काफ़ी सारे क्वेश्चंस दिए हैं, उसके आंसर्स भी दिए हुए हैं, तो उसमें अप्रोचेस वो सीख चुका है, तो वही अप्रोच वो नए क्वेश्चंस में भी लगा सकता है। तो वही होता है machine learning, ठीक है। machine learning जिसमें डेटा मतलब इनपुट और आउटपुट दोनों दिया जाता है, फीड किया जाता है, तो उसके बाद एक प्रोग्राम तैयार होता है, या फिर आप बोल सकते हो एक मॉडल तैयार होके आता है, एक मशीन तैयार होके आता है जो न्यू डेटा पे भी काम कर पाता है। मतलब जो डेटा उसको दिया है उस पर तो वो हंड्रेड परसेंट सॉलिड काम कर पाएगा, ठीक है, वो पूरा एक्यूरेसी से उस पर काम करेगा। बट उस पर जो नया डेटा अगर दिया जाएगा ना, उसी से रिलेटेड जिस तरीके से उसको सिखाया गया है उसी से रिलेटेड अगर उसको नए क्वेश्चंस दिए जाएंगे तो उन पे भी वो काम करके उनका आउटपुट भी प्रिडिक्ट कर पाएगा। तो यही होता है machine learning कि मशीन क्या करता है, पहले मशीन को हमें ट्रेन करना पड़ता है, कंप्यूटर को हमें टीच करना पड़ता है कि वो उस इतना कैपेबल हो जाए और उसको इतना डेटा हम प्रोवाइड कर देते हैं कि वो इतना कैपेबल हो पाए कि वो नए डेटा पे भी काम कर पाए एंड प्रिडिक्ट कर पाए। ठीक है, हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोल सकते बट वो प्रिडिक्ट कर सकता है, एक अनुमान लगा सकता है कि हाँ ये आउटपुट रहेगा। ठीक है, तो इसी को हम बोलते हैं machine learning. ठीक है, इसके एग्जाम्पल आप अपनी रियल लाइफ में देखते हो, जैसे इमेज रिकॉग्निशन होता है, आप अपने मोबाइल में देखते हो तो मोबाइल में आप क्या करते हो, फेस लॉक लगा देते हो। कैसे लगाते हो? आप अपनी मशीन को ट्रेन कर देते हो। ठीक है, कैसे ट्रेन करते हो? शुरू में आप लॉक लगाते समय अपना जो फ्रंट वाला फेस होता है वो दिखाते हो, साइड वाला फेस दिखा देते हो, तो आपका जो मोबाइल के अंदर एक मॉडल होता है इमेज रिकॉग्निशन वाला, वो इतना कैपेबल हो जाता है कि जब भी आप नेक्स्ट टाइम सामने आते हो तो वो उसको देख के समझ जाता है कि आपका फेस है, तो वो उसको अनलॉक कर देता है। तो ये एक एग्जांपल हो गया इमेज रिकॉग्निशन। नेक्स्ट हो गया स्पीच रिकॉग्निशन। ठीक है, आप एलेक्सा यूज़ करते हो, सीरी यूज़ करते हो, तो उसमें आप कुछ भी उसको बोलते हो ना तो वो अंडरस्टैंड करते हैं। ठीक है, तो वो स्पीच रिकॉग्निशन, ये भी क्या है, machine learning का एग्जाम्पल है। ईमेल फिल्टरिंग, ईमेल फिल्टरिंग में क्या होता है ना, यहाँ पे machine learning का यूज़ होता है। अलग अलग तरीके के ईमेल आपके पास आते हैं, तो कुछ जो फ्रॉडुलेंट ईमेल होते हैं उसमें कुछ विनिंग वगैरह इस टाइप के वर्ड्स दिए होते हैं। ठीक है, तो उसको वो स्पाम में डाल देता है अपने आप। ठीक है, एंड जो मीनिंगफुल ईमेल होता है वो आपको दिखाता है। तो ईमेल का फिल्टरिंग, ये भी machine learning का एग्जाम्पल है। सोशल मीडिया, ठीक है, तो ये machine learning कहाँ पे लगाया जा रहा है, जहाँ पे आ, मतलब ह्यूमन को काफ़ी टाइम देना पड़ेगा। ठीक है, तो वहाँ पे क्या है, मशीन्स को यूज़ किया जा रहा है। ठीक है, कई सारी चीज़ें ऐसी होती हैं ना जहाँ पे आ, मशीन हमसे बेटर कर सकता है, और कई सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ पे ह्यूमन मशीन से बेटर कर सकता है। बट आज के टाइम पे हमारी कोशिश यही है कि मशीन उन कामों को भी अच्छा कर पाए जिसमें ह्यूमन ऑलरेडी अच्छा है। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, कोई नंबर है, अब इसको मैंने कहा कि इस नंबर से मल्टीप्लाई करो, तो अगर किसी ह्यूमन को ये दिया जाए ना तो उसका दिमाग जो है चकरा जाता है। ठीक है, तो इतना ईजिली वो इसको नहीं कर पाता है। ठीक है, जो कर लेता है तो उसका नाम जो है Guinness book of world record, Limca book of world record में आ जाता है। ठीक है, तो ह्यूमन जो है इन चीज़ों को इतना ईजिली नहीं कर पाता है, काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूम करता है। बट जो कंप्यूटर होता है, जो मशीन होता है, वो इसको विद इन अ सेकेंड कर देता है। या फिर मैंने कहा कि आपके पास कोई बहुत बड़ा डेटा है, मिलियंस ऑफ रिकॉर्ड्स हैं, तो उसमें आपको कोई सिंगल डेटा फाइंड करना है तो उसको इंसान इतना ईजिली नहीं कर सकता है। ठीक है, उसको मशीन काफ़ी ज़्यादा जल्दी कर सकता है।
बट कुछ एग्जाम्पल ऐसे भी होते हैं ना जिसमें ह्यूमन जो है मशीन को आउट परफॉर्म करता है। जैसे कि बात आए किसी गाड़ी चलाने की, ठीक है, अगर कार चलाना है तो रोबोट वगैरह अगर कार चलाएगा ना तो वो आज के टाइम पे तो मतलब नहीं चला पाएगा, ठीक है। तो वहाँ पे जो है ह्यूमन ज़्यादा अच्छे से काम कर सकता है, ठीक है। या फिर जैसे हम इमोशंस समझने की बात आती है, ठीक है, तो मशीन जो है किसी के इमोशंस को नहीं समझ पाती है, ठीक है। ह्यूमन बहुत ही अच्छे से एक दूसरे ह्यूमन से बात कर सकता है, ठीक है, बट रोबोट जो है बात करने में नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग में अभी इतना अच्छा नहीं है, ठीक है, इमोशंस वगैरह को समझने में अभी उतना अच्छा नहीं है, ठीक है। तो ऐसी कई सारी जगह हैं जहाँ पे ह्यूमन मशीन से अच्छा कर सकता है और ऐसी कई सारी जगह हैं जहाँ पे मशीन ह्यूमन से अच्छा कर सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो, जैसे मैंने बताया ईमेल फ़िल्टरिंग, अब ऐसा तो नहीं है ना यार एक एक ईमेल को आप मतलब कोई आ, ऐसा टीम तो नहीं है जीमेल के पास, ऐसा कोई टीम तो नहीं लगा हुआ कि वो एक एक ईमेल को चेक करता है फिर उसको स्पाम में डाल देता है या फिर इनबॉक्स में डाल देता है, तो वो तो काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट उसमें जाएगा, काफ़ी ज़्यादा मेन पावर उसमें लगेगा अगर ऐसा करेंगे तो। तो वहाँ पे machine learning यूज़ किया गया है, ठीक है। एंड सोशल मीडिया की बात करूँ तो सोशल मीडिया में आप देखते हो जैसे आपका कोई फ़ोटो होता है तो फ़ोटो में अगर मल्टीपल पर्सनस हैं तो वो अपने आप आपको सजेस्ट कर देता है, टेक सजेस्ट कर देता है कि इसका ये नाम है, इसका ये नाम है, आप अपने फ़ोटो में अपने फ्रेंड्स को टेक कर सकते हो ये नाम, ठीक है। रिकमेंडर सिस्टम्स तो आपने देखे ही होंगे, नेटफ्लिक्स आप यूज़ करते हो तो नेटफ्लिक्स में आपको कैसे वो मूवी सजेस्ट करता है, जैसे आपने स्पाइडरमैन वन देखा तो वो आपको सजेस्ट करता है स्पाइडरमैन टू, स्पाइडरमैन थ्री, या ऐसा ही कोई दूसरा मूवी जैसे बैटमैन आपको सजेस्ट करेगा। इस तरीके के आपको जिस कैटेगरी के आपने मूवीज़ देखे उस कैटेगरी के आपको मूवीज़ सजेस्ट करने लगेगा, ठीक है। आप जैसे यूट्यूब पे मेरा ये वीडियो देख रहे हो तो आप जब नेक्स्ट टाइम यूट्यूब ओपन करोगे तो मेरे ही कुछ वीडियोस आपको फ्रंट होम पेज पे दिखने लगेंगे, क्योंकि आपने मेरे चैनल का वीडियो देखा है। या फिर आपने machine learning का मेरा वीडियो देखा है तो machine learning के जो दूसरे चैनल्स के वीडियोस होंगे वो आपको सामने दिखने लगेंगे, ठीक है। तो वो रिकमेंडेशन रिकमेंडेशन होता है, ठीक है। हाँ, रिकमेंडेशन सिस्टम आपने प्रोडक्ट रिकमेंडेशन सिस्टम भी देखा होगा, ठीक है। जैसे आप अमेज़न पे कुछ परचेज़ करते हो तो आज अगर आपने कुछ परचेज़ किया, कल नेक्स्ट टाइम जब आप अपनी अमेज़न को ओपन करोगे तो उसी से रिलेटेड ना दूसरे प्रोडक्ट्स भी आपको दिखने लगेंगे। तो ऐसा नहीं है कि अमेज़न के पास कोई टीम है वो देख रहा है कि इसने ये लिया है तो इसको ये दिखाओ, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो सबको अलग अलग दिखता है एंड उसके पीछे machine learning काम कर रहा है, ठीक है। तो ये सब एग्जाम्पल है machine learning लर्निंग के एंड ये काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं हो रहे हैं, ठीक है।
ट्रैफिक प्रिडिक्शन की बात करें, ठीक है, जैसे आप गूगल मैप यूज़ करते हो या फिर और भी एप्लीकेशन हो सकती है मैप की, जिसमें आपको बताया जाता है कि आपका जो है इस ट्रिप में इतना टाइम लगने वाला है, ठीक है, आपको जो है फास्टर रूट्स बताए जाते हैं, तो वहाँ पे भी machine learning का यूज़ हो रहा है। कस्टमर सपोर्ट आप देखते हो कई सारी वेबसाइट में चैट बॉक्सेस दिए होते हैं, तो जो भी कॉमन क्वेश्चंस होते हैं वेबसाइट्स को जो लगता है कि कोई भी पर्सन हमारी वेबसाइट में ये ये क्वेश्चन पूछ सकता है, तो उस चैट बॉक्स को इस तरीके से ट्रेन किया जाता है कि कोई भी जो नया क्वेश्चन आता है किसी पर्सन का तो उसको जो है वो आंसर दे पाए, ठीक है। अदरवाइज़ जो है वो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन उसको सपोर्ट नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो किसी ह्यूमन का वेट किए बिना कुछ कॉमन क्वेश्चंस तो एटलीस्ट उसको शॉर्ट आउट उसके हो पाए। फ्रॉड डिटेक्शन जैसे आप देखते हो, आप किसी आपने जो है जीमेल लॉगिन किया किसी दूसरे कंप्यूटर पे किसी दूसरी लो, लोकेशन से, तो आपको ऑटोमेटिक जो है मैसेज आता है कि आपका जो है जीमेल लॉगिन हुआ है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि जीमेल आपको वहाँ से मैसेज कर रहा है, ठीक है, वहाँ पे ही machine learning वो रिकॉग्नाइज़ करता है कि ये दूसरा आईपी एड्रेस है, अभी तक तो किसी दूसरे आईपी एड्रेस से हो रहा था, तो वो बताया था कि इस इस लोकेशन से आपका जीमेल लॉगिन हुआ है, क्या रियली ये आप ही ने किया है, तो वो आपसे पूछ लेता है। या कुछ ट्रांजेक्शन वगैरह आप करते हो तो आपको मैसेज आ जाता है कि ये ट्रांजेक्शन आपने किया है या नहीं किया है। तो इस तरीके के फ्रॉड डिटेक्शन में भी काफ़ी ज़्यादा ये यूज़ हो रहा है। वॉइस असिस्टेंट की बात करें, जैसे मैंने बात किया सीरी, एलेक्सा, ये सब जो हैं इनसे आप क्या कर सकते हो, कई सारे जो छोटे-छोटे काम होते हैं, सॉन्ग प्ले करवाना, अलार्म सेट करवाना, लाइट ऑन ऑफ करवाना, तो ये वॉइस असिस्टेंट आप यूज़ करते हो, तो यहाँ भी machine learning होता है, ठीक है। तो machine learning कई सारे एरियाज़ में आगे आते जा रहा है एंड डे बाय डे ये और ज़्यादा बेटर होते जा रहा है। एंड इन फ्यूचर कई सारे जो ऐसे काम हैं जिसमें ह्यूमन आज की डेट में बेटर है मशीन से, उन कामों में भी इन, हमारी कोशिश है कि जो है मशीन कैपेबल हो जाए, इंसान जितना कैपेबल है उतना या उससे और ज़्यादा कैपेबल हो जाए, ठीक है। एंड ये होता जाएगा धीरे धीरे। आज की अगर बात करें कि आज की डेट में तो मतलब जो ड्राइवरलेस कार हैं वो इतनी सक्सेस नहीं है, ठीक है। मतलब ह्यूमन जो है इतने अच्छे से जो कार चला पाता है, ठीक है, बट रोबोट उतना अच्छे से वो नहीं चला पाता है। बट इन फ्यूचर ऐसा हो जाएगा कि ड्राइवरलेस कार्स आ जाएंगी, ठीक है। तो machine learning का जो ये जो टर्म है वो सबसे पहले एग्जिस्टेंस में कब आया था, 1959 में आया था आर्थर सैमुअल के द्वारा। एंड machine learning में आपको बताया था कि एक सबसेट होता है किसका, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। एंड ये जो डायग्राम है ये आपको हमेशा याद रखना है।
ये अलग-अलग जो टर्म्स आप देखते हो आजकल, deep learning, machine learning, artificial intelligence, तो सबसे पहले मैं बताता हूँ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ही सबसेट होता है machine learning, and machine learning का सबसेट होता है डीप लर्निंग, ठीक है। तो machine learning is, is a type of artificial intelligence. तो डीप लर्निंग artificialintelligence की हम एक अलग सीरीज़ बनाएंगे कभी, बट अभी ये जो सीरीज़ है वो machine learning के ऊपर है। तो यहाँ पे आपने काफ़ी कुछ समझा। फाइनली अगर मैं समराइज़ करूँ इसको, machine learning allows a machine to learn from data on its own, get better over time and make prediction without being directly told how. तो machine learning का मतलब क्या है कि वो डेटा के अकॉर्डिंग लर्न करे। पहले उसको सिखा दिया जाता है ये आपका डेटा है, ये आपका आउटपुट है, उसको ट्रेन करके मॉडल बना दिया जाता है एंड फिर वो खुद से डिसीज़न ले सकता है नए डेटा के ऊपर, ठीक है। एंड वो ओवर the time जैसे उसको नया नया क्वेश्चंस मिलते जाते हैं, उसको जब वो सॉल्व करने लगता है तो वो बेटर होते जाता है, ठीक है। एंड उसको वो जो नए क्वेश्चन है वो हमने नहीं सिखाया, हमने तो उसको कुछ पार्ट सिखाया है, बाकी वो आगे नए नए डेटा पे खुद से काम कर रहा है, प्रिडिक्शन कर रहा है, ठीक है। तो जितना ज़्यादा डेटा उसको दिया जाएगा, जैसे एक स्टूडेंट है तो उसको जितना ज़्यादा सिखाया जाएगा उतना ज़्यादा वो एग्ज़ाम में अच्छा परफॉर्म कर पाएगा, ठीक है। तो जैसे एक, अ, और जितना अच्छा सिखाया जाएगा, जितना अच्छा डेटा उसको दिया जाएगा, ठीक है, मतलब जितना अच्छा टीचर उसको मिलेगा, ट्रेनर उसको मिलेगा, तो उतना अच्छा वो परफॉर्म कर पाएगा। जैसे कोई स्टूडेंट परफॉर्म अच्छा नहीं कर पाता है तो उसको फर्दर जो है हम, अ, एक होम ट्यूटर भी दे देते हैं कि आप होम ट्यूटर से भी पढ़ो, ठीक है। आपको क्लास में तो अलग टीचर रहेगा, आपको एक होम ट्यूटर अलग दे दिया, ठीक है, तो वो ट्यूशन भी करने लगता है, तो उसको ब-, बहुत ज़्यादा डेटा फिर मिलने लगता है, तो फिर वो अच्छा परफॉर्म कर पाता है, ठीक है। तो वही होता है। तो ये टीचर स्टूडेंट वाला आप हमेशा दिमाग में रखो तो आपको, अ, चीज़ें जो है बहुत ईजीली क्लियर होती जाएंगी, ठीक है। यहाँ पे लिखा भी हुआ है ट्रेडिशनल प्रोग्रामिंग, जो मैंने अभी आपको डायग्राम में दिखाया था। ट्रेडिशनल प्रोग्रामिंग में क्या होता है, हम इनपुट देते हैं, जैसे हमने दो नंबर दिए एंड जो प्रोग्राम होता है उसमें रूल होता है कि दो नंबर मिले हैं तो उसको एडिशन किया, उसका आउटपुट दे दिया, ठीक है। एंड machine learning में क्या होता है कि हमने इनपुट भी दिया एंड आउटपुट भी दिया, ठीक है, कि जो आंसर्स आने वाले हैं वो भी हमने बता दिए, ठीक है। एंड इन इस इनपुट और आउटपुट दोनों को देखते हुए हमारा मॉडल तैयार हुआ जो नए डेटा पे भी काम कर पाएगा, ठीक है, जो अपने आप रूल खुद से खुद से जो है प्रोग्राम तैयार करेगा एंड वो प्रोग्राम फिर नए डेटा पे लगाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल भी दिया हुआ है यहाँ पे। जैसे आप इमेजिन करो, अ, जैसे एक रेसिपी है, है ना। तो उसके लिए आपको इंग्रेडिएंट्स दिए हुए हैं, ये इंग्रेडिएंट्स हैं एंड ये रूल्स हैं। तो इंग्रेडिएंट्स हैं, रूल्स हैं, तो उनको आप फॉलो करोगे तो आपका प्रिडिक्टेबल जो डिश था वो तैयार हो जाएगा। तो ये हो गया traditional programming. But machine learning में क्या होगा ना, आपको फिनिश्ड डिश दे दिया, मतलब आपको डिश जो है ऑलरेडी बना के दे दिया कि ये जो है आउटकम आने वाला है एंड इंग्रेडिएंट्स बता दिए, ये सब मिला के हमने ये बनाया है, बट कैसे बनाया है ये नहीं बताया, ठीक है। तो वो मशीन खुद उसको फिगर आउट करेगी एंड जब वो फिगर आउट करेगी तो हमारा मॉडल तैयार हो जाएगा एंड मॉडल जब तैयार हो जाएगा तो वो फर्दर उसको खुद ही तैयार करेगा, ठीक है। इसका दूसरा एग्जाम्पल भी मैंने यहाँ पे दिया है, अदर एग्जाम्पल। जैसे समझो कि एक स्टूडेंट है, तो teacher give you a math formula, teacher ने क्या दिया, मैथ्स का फॉर्मूला दिया एंड कुछ नंबर्स दिए। तो स्टूडेंट क्या करेगा, फॉर्मूले में नंबर्स को पुट करेगा एंड उसको फिर आउटपुट मिल जाएगा। एंड machine learning में क्या होता है, teacher bunch of math problems देगा एंड उनके आंसर्स भी देगा, उसके अप्रोचेस वो बताएगा एंड उसके आंसर्स वो देगा, ठीक है। बट कोई फॉर्मूला नहीं देगा, आ, मतलब एक सिंगल फॉर्मूला नहीं रहेगा कि हमेशा यही यही करना है, ठीक है। वहाँ पे चीज़ें क्या होंगी, डायनामिक होंगी, ठीक है। तो आपका जॉब वहाँ पे क्या रहेगा स्टूडेंट का, कि वो फिगर आउट करे खुद से, वो अप्रोच को समझे कि अब ये वाला अप्रोच हमें लगाना है। तो जो भी न्यू प्रॉब्लम्स आएंगी ना, जब वो अप्रोचेस समझने लगेगा, ठीक है, जब वो स्टूडेंट अप्रोचेस को समझने लगेगा कि टीचर ने मुझे इस इस तरीके से ट्रेन किया था कि ये प्रॉब्लम आएगी तो उसको करने का ये तरीका रहेगा, ये प्रॉब्लम आएगी तो ये तरीका रहेगा, ये आंसर आएगा, तो उन अप्रोचेस को ध्यान में रखते हुए जब वो फिगर आउट कर लेगा तो फिर वो नई प्रॉब्लम्स को ईजिली सॉल्व करने लगेगा, ठीक है। जैसे टीचर ने उसको ट्रिग्नो ट्रिग्नोमेट्री सिखा दिया, तो अब ट्रिग्नोमेट्री में ऐसा ऐसा नहीं है कि हमेशा एक ही क्वेश्चन आएगा, ठीक है, हर बार क्वेश्चंस अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। तो क्या-क्या अप्रोचेस हो सकती हैं वो तो टीचर ने बता दिए, बट प्रॉब्लम्स नए नए आएंगे, तो जब टीचर स्टूडेंट जो है अप्रोचेस लगाना सीख जाएगा तो वो नए क्वेश्चंस पे भी काम कर पाएगा। तो फ्रेंड्स, I hope कि आपको समझ में आया होगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी पता चल पाए कि machine learning क्या होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thanks for watching.